तो गाइस ये ब्लॉग बहुत ही ज्यादा ओसम होने वाले बहुत ही ज्यादा मज़दार होने वाले तो पूरा देखते रहेगा ब्लॉग को ये सिरिफ कमिंग सुन है आगे आप मज़े कर सकते हैं बहुत ज्यादा तो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं दुर्गा माता देखने तो चलते हैं गाइस पहुंच साय दुर्गा माता लोग का दर्कन करना है तो गाइस सबसे पहले हम लोग देखो काली माता के मंदिर के पास पहुंच गया है हमारे घर के जैस्ट सामने में ही है गाइस थोड़ा से दूर में दूरग counting कफा कर देखले सक्सक्या कितना अच्छा वह कि इस तन। आगे चलते हैं बहुतृ अच्छा डेकोरेशन हुआ है और बहुत रहफ़ाल में तो बहुत ही जगा बहुत अच्छा झाल झाल आपनष्टो आपनाट पध्सुल्स और झाल दो कर देखा नहीं देखा तुम्हें काटी चड़ाता भाई क्या मस्ट डेकुरेशन हुआ है भाई देख सकते हो और थोड़ा दुर्गा माता भी देखो बहुत ही सुन्दर लग रही है तो भाई पुरे रोड को क्या ही सजाद है पुरे रोड में सारफी ही सारफी लगे हुए दस पेटी बारा पेटी सारफी पुरा पान लेके तैयार कर देखा और भाई जो मुर्थी हो तो बहुत ही बहतरीन बहुत ही जबकास मुर्थी है भाई क्या ही मुर्थी है नमबर वन तो अभी यहां पे सेवा चल रहा है और भाई बहुत ही देखो डेकुरेशन तो देखो गाइस पूरा बहुत ही रियल और बहुत ही अच्छा डेकुरेशन किये गए हैं और अभी हम लोग दर्शन करने वाले हैं पमले स्वरी माता का तो गाइस यह है लच्मन नगर के पास और उसके आगे जाते ही हमने दर्शन किया अपने च्छतिस गड़ी माता का भी और भाई बहुत ही सुन्दर मूर्ती था ये भी तो अभी हम लोग और आ चुके हैं इस साइड और देख रहे हैं बहुत सारे और मुट्याइब हम रास्ते में चल रहे हैं और वस्ते भोग रहे हैं गाइस तो ये छोटी सी ज्याकी यहां पर वाई साप वाली और वाई बहुत ही मज़ा आ गया ता मूर्ती देखकर तो बहुत है बहुत ही अलिसान मूर्ती बनाई थी गाइस क्या ही मज़ा आ गया देखकर अभी हम लोग थोड़ा से आगे बढ़ चुके हैं और देख रहे हैं कि बहुत ही दर सुन्दर पूरा पहाड़ी चौक पूरा सजा हुआ है पूरा लाइटिंग ही लाइटिंग लगा हुआ है औ और देख सकते पूरा और आगे थोड़े दूर में हमने और बहुत ही अच्छा मूर्ती देखी है और यहां पर दुरगम आता जो बैठे हैं उसके जस्ट सामने में और मूर्तिया हैं आगे देखे तो बहुत ही अच्छा डेकोरेशन के साथ हमें देखने को मिलता है मूर्त जो मुर्ती ये हमको बताता है कि जो किशान होते हैं उनके बारे में ये सब चीजे बताए जाते हैं जिसमें जो माता है वो पीट पर गणेज भगवान को रखी हुई है और जो हमारे स्यू जी है वो नंदी बेला चला रहे हैं और यहां का डेकुरेशन भी बहुत खास है तो आगे चलते ही हम लोग ने देखा गर्बा तो गर्बा के पास वाले मुर्ती ये है गाईस और ये है सुकवारी बजार अब जाकी देखने का ताइम आ चुका है अभी देखते जाकी गुडियारी का तो अभी हम आ चुके हैं पड़ाओ के जाकी देखने यहां भाई नौ मुर्तिया बैठी हुई है माता का जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर फर्स्ट मुर्ती और यहां पर सेकेंड मुर्ती जो है बंजारी माता का है जो रहपुर में है और उसके बाद आता है खलारी माता का यह भी तीसरे नंबर पर हमारी दुर्गा माता बैठी हुई है यह जो जित्ते भी माता है इस पूरे 36 गड़ के माता है और हम लोग चौथे माता का बात करे तो आता है चंद्रहासनी माता का यह भी जो है वो रैगड में है और माताओं को देखा और जो बीच में माता बैठी हुई है वो है अपनी दोंगलगड की बंबले स्वारी माता तो उनके भी दरसन हमने किये हैं और गाइस आगे चलते ही हमने देखा दंते स्वारी माता जो की दंते वाड़ा में है फिर हम लोग दिखा धमतरी वाली माता को ज आपना वो ले लिए है यहां पर वह प्रूप है क्या वलती लग्टि रहा है अगर आपको देख सकते हैं अगर अगर फसा तो यह नंबर पर अपन को कॉल आएगा और अपन से आए यहां समान लेके जाना कैसा रहेंगा आपने गाई सोनो प्राइज है अवाँ साइकल भी रखा है प्रप्राइज है वाई जै बुले लिए टीवी प्रीज और यह जब चेयर, अलमारी, मिक्सी, डेक्स बॉक्स, कुकर, क्या बलते उसको रखाँ बस्ते बन आप यहीं पड़ते है लिए फ्लिए, यह एकजा बते को न दर्मक्राइज है यहाद बलते है खाँ तक्राइज आप्री फ्लिए, यह जो है फ्लिए यह जागा पांट जाएगा अज कुछ नहीं बसेगा ये टो टाइम पास के लिए है अपने साथ एक प्रेंग हो चुका है चोटे मा याद को गई है चोटे मा को टुनना पड़ है तो गैस हम लोग चोटे मा को थो भूली गाते हैं और हमने चोटे मा को थुन्ने बहुँद के लिए बहुंद्र में पाइप बाइब बाइब गड़ी बटेमा आपर बाहर में बेट करें रहे हैं लोग जा रहे हैं आइसक्रीम लेने की यह आइसक्रीम पाच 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 हो गया है अग्या आपक है लोग अधियुद अधियु कि सकती दो भज़ाने की अधिया अधिया अधियाद राधिन अधिया सबस्क्राइब बटन तक पोल्छ शलो फिर वांग गया जा रहे हैं तो चोटे वां बोरी तुमन गर्वक है दिल जादब और के एक बोर रिया गाई जिसूलो भाहा नाव लगा हदा गर्वा खेदेबा जातर को बाया है गर्वा खेदने जा रहे हिसो नहीं अई, जातर मैं गर्वा खेदेबा जातर है बेदेखेदा अई... होजा बड़त्स ए उख!